Lahore smart city में मेंबर्स को जब से Acknowledgement Receipts इशू होना शुरू हुई हैं तो सबसे ज़्यादा जो पूछे जाने वाला सवाल है वो ये है कि lahore smart city में प्लॉट की सिलेक्शन में किन पॉइंट्स को मद्देनज़र रखना चाहिए। अब इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लॉट्स को, और रेजिडेंशियल की भी तीन कैटेगरीज हैं। नंबर वन कि अगर आपने प्लॉट को प्योरली देखना है लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से, कि अगर आपने सिर्फ सिर्फ घर बनाना है इस पॉइंट से देखना है। नंबर टू कि अगर आपने प्योरली प्लॉट को देखना है सिर्फ और सिर्फ प्लॉट को Selling पॉइंट ऑफ व्यू से। और नंबर थ्री कैटेगरी मिक्स आ जाती है, यानी कि आपने रेजिडेंशियल अगर दिल किया तो बना लिया, अदरवाइज आपने लेटेस्ट स्टेज पर उसको सेल करना है। तो हम तीनों पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे ताकि मैक्सिमम जो लोग हैं स्केलिंग पे वो एड्रेस हो सके इसमें और उनको बेहतर से बेहतर रहनुमाई मिल सके अपने प्लॉट्स की लोकेशन की सिलेक्शन के हवाले से। नंबर वन की अगर आपने देखना है सिर्फ लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से, तो लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे मेजर कंसर्न होगा, अगर मैं अपना घर बनाऊंगा तो डेफिनेटली मैं प्रेफर करूंगा कि मेरा जो घर हो जिस प्लॉट पे हो या जिस लोकेशन पे हो उस लोकेशन के आसपास ग्रीनरी ज़्यादा हो, यानी लैंडस्केपिंग बहुत अच्छी हो। तो उस केस में पहली प्रेफरेंस आ जाती है आपका पार्क फेस प्लॉट। अगर आपका प्लॉट पार्क के आसपास होता है या पार्क के सामने होता है तो डेफिनेटली वहाँ पे ventilation बहुत अच्छी होगी, आपको एक अच्छी वाइब्स आएंगी वहाँ पे, तो लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत चीज़ प्रेफर्ड होती है। अब लिविंग पॉइंट में एक दूसरा पॉइंट भी एड्रेस होता है, वो होता है प्लॉट की ventilation. यानी अगर प्लॉट आपका टू साइड ओपन है, जैसे कॉर्नर प्लॉट, जैसे फ्रंट और बैक ओपन प्लॉट, इस तरह के जो प्लॉट्स होते हैं वो भी लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत फिजिबल होते हैं, क्योंकि दो साइड से जब ventilation होती है यानी हवा का गुजर बसर होता है तो डेफिनेटली वहाँ से आपको बहुत अच्छी ventilation मिलती है और उसको घर को आप प्रेफर करते हैं for living point of view. क्योंकि आपने लेट से पूरा दिन काम से घर, काम करने के बाद जब घर पे आना है शोर शराबे से गुजर के, तो आप डेफिनेटली ऐसी जगह चाहेंगे कि जहाँ पे आपको अच्छी से अच्छी जो है वो आपको लाइफस्टाइल मिले, आपको, अ, लैंडस्केपिंग अच्छी मिले, ग्रीनरी अच्छी मिले और आपको सुकून मिले। तो ये इस पॉइंट से आपको ये लोकेशंस प्रेफर करनी चाहिए। नंबर टू, अगर आप देखते हैं पॉइंट को Selling पॉइंट ऑफ व्यू से, अब इस पॉइंट पे, अ, दो मजीद डिस्ट्रीब्यूशन हो जाती है। नंबर वन, अगर आपने Selling पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है तो हमेशा आप एक्सेस को देखें कि आपने प्लॉट जब रीसेल में बेचना है, जितना प्लॉट की एक्सेस आसान होगी उतने प्लॉट की वैल्यू अच्छी होगी। इस केस में मेन रोड का प्लॉट, अगर आपका प्लॉट का है हंड्रेड फीट प्लस रोड पे, तो डेफिनेटली आपको उसका पे फिफ्टीन परसेंट एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने हैं। कॉर्नर और पार्क फेस में टेन परसेंट एक्स्ट्रा पे करने हैं। और अगर हंड्रेड फीट यानी फिफ्टी फीट से लेकर हंड्रेड फीट के दरमियान रोड है तो आपको प्लॉट पे टेन परसेंट एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने हैं। लेकिन फिर भी रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से वो प्लॉट हमेशा फेवरेट रहता है। फिफ्टी परसेंट जो लोग होते हैं वो इस चीज़ को प्रेफर करते हैं कि मेन रोड पे घर भी बनाएं ताकि आपकी एक्सेस आसान हो। लेकिन मेन रोड पे अदरवाइज इन एनी केस जो प्लॉट होता है वो रीसेल में बहुत आसानी से बिक जाता है, उसमें किसी किस्म की कोई कबाहत नहीं होती, कोई मसला मसाइल पेश नहीं आते, तो उस चीज़ को प्रेफर किया जाता है रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से मेन रोड के प्लॉट को। नंबर थ्री, क्या आपने देखना है अगर आपने घर बनाना भी है, अगर दिल किया बना लिया, अदरवाइज आपने प्लॉट को सेल करना है, तो इस केस में आप प्लॉट को ऐसी जगह पे देखें कि जहाँ पे प्लॉट की नेबरहुड में एक्सेस भी आसान हो और आपके नियर बाई विसिनिटीज़ में चीज़ें भी आसानी से मिल जाती हों। जैसे for example living point of view से देखें, स्कूल से डिस्टेंस, पार्क से डिस्टेंस, मस्जिद से डिस्टेंस और कमर्शियल मार्केट से डिस्टेंस। अगर आप रीसेल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल साबित होती हैं कि आपका एक ऐसा प्लॉट है, आप चाहें तो उसे बना लेते हैं, अदरवाइज को सेल कर लेते हैं। अब कुछ लोकेशंस जो प्रेफर्ड नहीं होती रीसेल में, नंबर वन वो लोकेशन होती है आपकी, आपके अगर प्लॉट की लोकेशन है मेन कमर्शियल फेसिंग, यानी अगर आपका प्लॉट है मेन रोड पे, उसके सामने कोई हाई राइज बिल्डिंग है, तो वो प्लॉट जो है वो कमर्शियल फेसिंग फेवरेट, फेवरेट प्लॉट नहीं होता, क्योंकि अगर वो बिल्डिंग की हाइट ज़्यादा है, ग्राउंड प्लस टेन, ग्राउंड प्लस एट या इस तरह की हाइट है, तो ऐसी लोकेशन पे आपको कमर्शियल मार्केट फेसिंग यानी प्लॉट जैसे क्लास थ्री मार्केट होगी या कोई मरकज़ फेसिंग प्लॉट होगी, उनकी रीसेल कम होती है, क्योंकि वो जो प्लॉट्स होते हैं वो उनमें वेंट-, एक तो ventilation का इशू कि आपको मेन रोड पे शोर शराबा और बाकी आपको वहाँ पे ज़ाहिर सी बात है कि जब गाड़ियाँ चलती हैं धुआं भी होता है, तो ज़ाहिर सी बात है एक वो मसला मसाइल पेश आते हैं। नंबर टू कि आपकी प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है। अगर आपके सामने ग्राउंड प्लस टेन की बिल्डिंग है तो सामने वाले फ्लैट में जो बंदा बैठा है वो डायरेक्टली आपके घर में देख सकता है, तो आपकी वो एक प्राइवेसी इशू कंसर्न होते हैं, तो डेफिनेटली वो प्रेफर नहीं होता। इसके साथ जो मस्जिद फेसिंग प्लॉट है वो टेन परसेंट का तो फेवरेट हो सकता है मार्केट में, लेकिन नाइन्टी परसेंट लोग अगेंस्ट होते हैं कि मस्जिद फेसिंग प्लॉट ना हो। Number three, school facing plot. अगर आपका स्कूल के सामने प्लॉट आ रहा है, सिलेक्शन का मौका मिल रहा है, तो मेरी प्रेफरेंस होगी कि नॉर्मल प्लॉट सेलेक्ट कर लें, लेकिन स्कूल फेसिंग सेलेक्ट ना करें। रीज़न, सुबह आठ बजे और दोपहर को दो बजे आपके घर के सामने एक राजा बाजार बनना है, एक मार्केट बननी है, ज़ाहिर सी बात है एक शोर शराबा होगा, तो डेफिनेटली वो चीज़ें जो है लोकेशन रीसेल में लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से एंड ऑफ द डे जो, जो भी सोसाइटी बननी है उसमें मुकम्मल आबाद होना है, तो रीसेल में एक टाइम आता है जब आप देखते हैं कि सिर्फ और सिर्फ रिहाइश के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उस लिहाज से आप वो प्लॉट प्रेफर नहीं करते। ये थे कंसर्न्स मेंबर के जो रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से लोगों को मद्देनजर रखना चाहिए ताकि वो अच्छी से अच्छी लोकेशन सेलेक्ट करके मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट हासिल कर सकें। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city, Lahore smart city में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।